मैं दाल जब भी खाती हूँ, मुझे हो जाता है बहुत सारा गैस या फिर इंडाइजेशन इश्यूज हो जाते हैं बट मैं हूँ वेजिटेरियन एग नहीं खा सकती नॉनवेज नहीं खा सकते तो प्रोटीन कहाँ से ले? सप्लीमेंट में लेना नहीं चाहती हूँ। तो आखिर इन दालों का करूँ क्या, कैसे खाऊँ, क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा है। आपकी भी अगर यही प्रॉब्लम है ना तो आज का वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ मैं। Hello everyone welcome back to my channel और मैं हूँ निधि और आज हम बातें करने वाले हैं Pulses लेग्यूम्स और दाल्स के बारे में कि किस तरीके से आपको उसको बनाना है, किस तरीके से इसको खाना है, जिससे कि इसके जो भी बेनिफिट्स हैं उनको हम मैक्सिमाइज करके अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब करा सके और जो भी इसके हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, साइड इफेक्ट्स हैं, उनको आ, कम से कम कर सके, रिड्यूस कर सके और अवॉइड कर सके। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होगा। जनरल बातों में ही मैं बहुत ही लेमैन टर्म्स में सारी बातें करके आपको समझाऊँगी और अगर इस तरीके से आप बनाएँगे दालें तो आपको कोई भी प्रॉब्लम कभी नहीं होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के लेट्स गेट स्टार्टेड. ओके, तो दालों की अगर हम बात करें ना तो वेजिटेरियंस के लिए तो बहुत ज़्यादा गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन है। हमारे पास और कुछ ज़्यादा है नहीं। दालों से हम जो हम डेली खाते हैं, हमारा एक स्टेपल फूड बना हुआ है। तो अगर हम दाल खाते हैं तो हमें इससे बहुत सारे मिनरल्स, वाइटामिन्स भी मिलते हैं, प्रोटीन भी बहुत अच्छा मिल जाता है। मेजर सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है वेजिटेरियंस के लिए स्पेशली, या जो लोग वीगन है उनके लिए भी। लेकिन अगर ऐसे में अगर आपको प्रॉब्लम्स हो रही हैं कि आपको गैस बन रही है, इंडाइजेशन हो रहा है, आप खा नहीं पा रहे हो, आपको सूट नहीं कर रहा है, खा के अच्छा फील नहीं हो रहा है, तो आपका एक बहुत ही मेजर सोर्स जो है ना प्रोटीन का, वो आपको छोड़ना पड़ेगा और फिर आपको हेल्थ इश्यूज जो है वो आने लग जाएंगे। तो क्यों ना हम अगर हम दालों पे थोड़ा सा ध्यान दें कि उसको बनाना कैसे है, खाना कैसे है, अगर हम वो सही तरीके से करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा मिनिमाइज हो जाएंगी या हो सकता है आपको प्रॉब्लम्स ना हो। तो क्या है वो चीज़ें जिस जो टिप्स आपको फॉलो करने चाहिए वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले दालों में क्या क्या चीज़ें आती हैं, Pulses, लेग्यूम्स, ये जो है जो आपकी दालें हैं बिना छिलके वाली जो है, लाइक आपका जो मूंग की दाल है, तुअर की दाल है, या फिर उड़द की भी दाल है, ये जो मतलब बिना छिलके वाली दाल है, ये एक सिंपल दाल हो गई। एक होती है होल दाल होती है आपकी, लाइक मूंग का जो साबुत मूंग है, साबुत उड़द है, ये जो हम मसूर की दाल है साबुत, ये जो चीज़ें हैं ये भी एक तरीके की दाल है। और एक आती है लेग्यूम्स जो हमारे छोला, चना, राजमा, ये जो चीज़ें हैं। तो ये तीन कैटेगरीज की दाल हो गई थी ना, ठीक है। तीनों की थोड़ी थोड़ी प्रोसेसिंग अलग होती है, बट प्रोटीन सोर्स तीनों में ही काफ़ी अच्छा आपको ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिलता है। थोड़ा सा लेग्यूम्स में ज़्यादा होता है बट ऑलमोस्ट सिमिलर ही होता है। तो कैसे आपको बनाना है, सबसे पहली जो चीज़ है दालों को सोक करके बनाना है। अब जैसे हमारे जो चना, राजमा ये वाली चीज़ें, इनको तो हम प्रॉपरली सोक करके बना लेते हैं, बट जो हमारी रेगुलर बेसिस की दाल है, मैंने तो बचपन से भी देखा है, खुद भी काफ़ी टाइम तक इसी तरीके से बनाया है कि धोया और दो तीन बार धोया और सीधे कुकर में उसको चढ़ा दिया। तो अगर आप इस तरीके से दालें बना रहे हो ना तो आपको गैस बनेगी, आपको इंडाइजेशन होगा ही होगा। आपको क्या करना है, सही तरीका क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। तो आपको ये सारी ही दालें, कोई भी तरीके की आप दाल या लेग्यूम्स यूज़ कर रहे हो, उसको अच्छे से पहले दो से तीन बार रगड़ रगड़ के इसको वॉश करना है।
वॉश करने से क्या होता है, इसके ऊपर जो एक तो जो भी गंदगी लगी है या जो भी पॉलिश या कुछ भी इस टाइप की चीज़ें हैं जो केमिकल्स वगैरह यूज़ हुए हैं, वो आप एक ऊपर लेवल पे तीन बार आपने वॉश किया तो वो निकल गया। उसके बाद आप इसे सोक करेंगे। सोक करके आप इसे एटलीस्ट अगर आप जल्दी भी है, सुबह ही बना रहे हो तो पंद्रह बीस मिनट के लिए तो सोक करो करो। बट अगर आप आधे घंटे के लिए या आधे घंटे से दो घंटे तक अगर आप इन दालों को सोक करते हो तो इनका डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है। इनके जो एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो चले जाते हैं। और भी जो गैस कॉजिंग एलिमेंट्स इन दालों के अंदर होते हैं, वो सब भी रिड्यूस हो जाते हैं। तो जब ये दाल आप बना करके खाते होते हो तो ये आपके लिए आसानी से डाइजेस्ट हो जाती है और आपको बहुत सारा प्रोटीन मिल जाता है और भी बाकी की चीज़ें इसमें जो होती हैं वो आपको गुडनेस इस दाल की मिल पाती है। आपको अच्छे से पहले इसको आधा घंटा पंद्रह मिनट आपने सोक कर लिया मिनिमम। उसके बाद फिर इसे एक बार अच्छे से रब करके वो पानी थ्रो करना है और उसके बाद जो पानी है वो आप पानी डाल करके इस दाल को कुक कर सकते हैं। आप एक और तरीका यहाँ पर अपना सकते हैं, अगर आपके पास सुबह इतना टाइम नहीं है तो शाम को ही आप आधे घंटे के लिए इस दाल को सोक कर दीजिए, इस पानी को थ्रो कर दीजिए और उसके बाद आप इस दाल को फ्रिज में रख लीजिए ढक करके, डब्बे में बंद करके और सुबह आप उस दाल को बना सकते हैं। तो इस तरीके से अभी आप उस प्रोसेस को कर सकते हैं, क्योंकि कई बार सुबह की हड़बड़ी में हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि दाल को आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए हम सोक करें, तो वो आप उस प्रोसेस को रात में करके रख सकते हैं। इससे दो चीज़ें होती है, एक तो दाल आसानी से डाइजेस्ट होती है, उसका न्यूट्रिशन आसानी से आपको मिल पाता है, दूसरा दाल फटाफट बन जाती है, अच्छे से कुक हो पाती है। जो हम नॉर्मल तुरंत दाल लिया तुरंत बनाया तो उस दाल को कुक होने में भी टाइम लगता है। और इसी पे मेरा नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कि अगर आपने दाल को अच्छे से कुक नहीं किया है, वो कहीं थोड़ा बहुत भी अंडर कुक रह गई है तो भी वो इंडाइजेशन क्रिएट करती है। इसलिए दाल को प्रॉपरली कुक करना है, ओवर कुक नहीं करना है, बट प्रॉपरली कुक करना है। वो तभी हो पाता है जब आप दाल को अच्छे से सोक करते हैं, तो दाल जो है वो आसानी से प्रेशर कुकर में कुक हो पाती है। दाल को आप ट्राई करें कि प्रेशर कुकर में धीमी आंच पे अगर आप कुक करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से कुक भी हो जाती है और उसके जो न्यूट्रिएंट्स है वो भी ज़्यादा हमें लॉस नहीं होता है। एंड उसके अलावा आप दालों के साथ में सीरियल्स को भी कंबाइन करें। एक कटोरी दाल लें और एक कटोरी राइस लें या फिर दो चपाती लें और उसको कंबाइन करके जब आप खाते हैं तो भी डाइजेशन में भी आसानी रहती है, प्लस जो प्रोटीन है वो भी कंप्लीट प्रोटीन बन जाता है और आपको एक गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन जो है वो मिल पाता है, गुड अमाउंट ऑफ प्रोटीन भी मिल पाता है। तो इसलिए हमेशा कंबाइन करके खाएं और मेक श्योर केवल दाल पीना जो है ना वो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। कई बार मैंने देखा है कि लोग कुछ नहीं लाओ एक कटोरी दाल पी लेते हो गया। इवन मैं भी एक टाइम पे कभी किया करती थी कि कुछ नहीं है तो चलो एक कटोरी दाल पी ली हो गया, लेकिन केवल दाल जब आप खाते हो ना तो आपको गैस कॉजिंग प्रॉब्लम जो है वो होती है या फिर इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है या अनईजी फील होता है। तो दाल को हमेशा सब्जी के साथ या सैलड्स के साथ में, फाइबर रिच चीज़ों के साथ में आप कंबाइन करें, सीरियल्स के साथ में कंबाइन करें तो आपको डाइजेशन भी आसानी से हो जाएगा और आपको प्रोटीन भी अच्छा मिल जाएगा और विटामिन मिनरल्स भी आपको काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे और एक बैलेंस्ड मील बन करके तैयार होगा। तो इसीलिए आप दालों को वैसे भी खा सकते हैं या फिर अगर आप कोई रेसिपी बना रहे हो तो उसके अंदर भी प्लेन दाल ना बनाकर उसमें थोड़ा सा ग्रेन, लाइक आप दाल का अगर चीला बना रहे हो तो उसमें थोड़ा सा आटा मिला दो या फिर थोड़ा सा चावल का आटा मिला दो, थोड़ा सा सूजी मिला लो या ओट्स मिला लो, कुछ भी आप सीरियल के फॉर्म में उसमें मिला लीजिए। उससे दो चीज़ें होंगी, एक तो बाइंडिंग अच्छे से होगी, आपकी रेसिपी बढ़िया बन करके तैयार होगी, प्लस जो प्रोटीन है वो भी कंप्लीट प्रोटीन बन जाएगा।
डाइजेशन आसानी से होगा और कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो इस तरीके से कुकिंग मेथड और रेसिपी का जो तरीका है बनाने का, वो सब चीज़ों पे अगर आप ध्यान रखते हो तो आपको दालों से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको इनमें से आप कोई चीज़ें नहीं करते थे और आपको प्रॉब्लम होती थी तो अब आप इन हैबिट्स को फॉलो करके और आप फील करिए कि आपको कैसा फील होता है। I am sure कि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी अब दालों से और अपना फीडबैक आप कॉमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। एक और चीज़ मुझे याद आई कि जब हम दाल बनाते हैं तो कभी भी प्लेन दाल नहीं, उसमें कुछ ना कुछ हर्ब्स ज़रूर मिलाइए। आप उसमें काली मिर्च डाल सकते हैं, अदरक डाल सकते हैं हींग जीरा डाल सकते हैं। इससे जो इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है उसमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो आप थोड़े बहुत हर्ब्स यूज़ करके अपनी दाल को बनाइए। थोड़ा सा फैट भी उसमें मतलब थोड़ा सा घी जो है वो आप ऊपर डाल सकते हो या तड़का वगैरह भी डाल सकते हो, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप डाल करके और खाइए। अगर आप Weightloss कर रहे हो तो ऐसा नहीं करना है कि प्लेन दाल पी लेनी है, इसमें घी भी कुछ नहीं डालना है, वो भी आपको नहीं करना है। घी थोड़ा सा ज़रूर से डालना है, वो ज़्यादा बेहतर रहता है। एक और पॉइंट मैं यहाँ पर बताना चाहूँगी कि अगर आपको दालों को खाने से ये सब प्रोसेस आप कर रहे हो, फिर भी अगर आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो रही है, गैसीनेस हो रही है, तो आप खाना खाने के बाद एक छोटा चम्मच सौंफ जो होता है वो आप चबा लीजिए या सौंफ वाली चाय पी लीजिए। तो अगर आप ये चीज़ भी करते हो तो भी आपको गैस वगैरह नहीं बनती है, कोई भी स्टमक या गट रिलेटेड इश्यूज नहीं होते दाल खाने से। ये पूरा वीडियो मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि दाल जो है ना मेजरली हर जगह एक स्टेपल फूड है और ये ना सिर्फ हम लोग खाते हैं बल्कि छोटे बच्चे भी खाते हैं। तो छोटे बच्चे आपको सब चीज़ बता नहीं पाते पाते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से प्रेप करके प्रोसेस करके अगर आप दाल को नहीं बनाते हो तो छोटे बच्चों में भी वो प्रॉब्लम्स जो है इंडाइजेशन की, गैसीनेस की, bloating की, वो डेवलप होने लगती है। तो इसीलिए ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पस था कि आप अगर सही से दाल को प्रिपेयर कर रहे हैं, प्रॉपरली उसको कुक कर रहे हैं और ढंग से उसको तरीके से सब चीज़ों के साथ मिला करके खा रहे हैं तो आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगी, प्लस आपके घर में जो बच्चे या ओल्ड एज लोग हैं उनको भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ओवरऑल ये मेरा आज का वीडियो था। I hope आपको ज़रूर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ में ज़रूर से शेयर कीजिए, क्योंकि मोस्टली सभी घरों में दाल खाई जाती है और काफ़ी सारे लोग गलत तरीके से दाल बनाते हैं। तो मैंने सारे तरीके भी बताए हैं आपको, ट्रिक्स भी बताई है कि किस तरीके से बिजी स्केड्यूल में भी आप सोक करके दालों को कंज्यूम कर सकते हो। I hope video पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर लीजिए और नेक्स्ट कोई और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट्स में सजेस्ट करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।